हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का त्रिपाठी sociology चैनल में। तो मैंने बोला था आप लोगों से कि Second semester के विषय में बात करने के लिए, तो हम देखते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर जो हमारा है वो <laughs> जैसा तैसा निकल गया और exam भी उसके कंप्लीट हो गए हमारे। अब हमें Second semester पे I think focus करना चाहिए। फर्स्ट पेपर तो जो गया सो गया, Second semester हम लोग ध्यान देंगे। और जितने भी लोगों का कन्फ्यूज़न था फर्स्ट सेमेस्टर में, मैंने सारे नोट्स भी नहीं दे पाए थे आप लोग को, लेकिन सब Second semester में मैं सारे नोट्स आप लोग को दूंगी। और ये नहीं कि मैं वो <laughs> नेताजी के जैसे वो भाषण दे रही हूँ जीतने से पहले <laughs> कि मैं सारे दूंगी सारे दूंगी, बट I promise कि जितना भी मुझसे हो सकेगा वो सारे वीडियोस, वो सारे नोट्स मैं आप लोगों को दूंगी। सो हम Second semester समझेंगे कि हमारे topics क्या हैं और हमारे syllabus क्या है इसमें, और क्या-क्या कोर्सेज़ हैं, कोर्सेज़ के नाम क्या है हमारे। और हमें मतलब एक चीज़ और मैं आप लोगों को क्लियर करना चाहती हूँ कि जिसने भी फर्स्ट सेमेस्टर में बुक लिया था, तो जैसे कि राम आहूजा का किसी ने लिया था, किसी ने जी आर मदान का लिया था, तो Second semester में हमें सबका बुक नहीं लेना पड़ेगा, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में कुछ कुछ बुक्स, मतलब मैं वो बता देती हूँ, बता दूँगी आप लोग को आज मिला के कुछ, क्योंकि आ, मेरे पास उनका है, मदान का था और मैंने विकास का समाजशास्त्र जो था उसमें मैंने कुछ मिलाया, तो कुछ चीज़ें हमें मुझे मिली थी, तो अभी मैंने सारा मिलाया नहीं है, बट आज मैं मिला लूँगी और कल इस पर मैं आप लोग को एक वीडियो बना दूँगी कि आप लोग को बुक्स लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और कुछ चीज़ें हमें आपके फर्स्ट सेमेस्टर वाले बुक से ही मिल जाएगा। और बाकी के नोट्स तो मैं, एक तो मेरा रेगुलर क्लास भी रहता है, तो I think हमारे अगर classes चले बढ़िया से और मुझे सारा नोट्स मिला और नहीं भी मिला तो बट मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं अपने तरफ से वो सारी चीज़ें आप लोग को दे सकूँ। सो कोशिश करूँगी मैं। तो और एक और बात, जैसे कि हम एक चीज़ और देख लेते हैं कि जो मतलब हम MA कर रहे हैं, ठीक है, MA हम मास्टर्स कर रहे हैं, मास्टर में हम समाजशास्त्र अगर लिए हैं तो कहीं ना कहीं हमारा एक ही इंटेंशन होगा, या तो हमें sociology से पीएचडी करनी होगी और या फिर यूपीएससी में हमारा sociology ऑप्शनल होगा, है ना, यही चीज़ें होंगी। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि मास्टर अगर हम कर रहे हैं तो बेसिक कुछ चीज़ें हैं जो हमें समाजशास्त्र में पता होना चाहिए। तो उसका जो दो दो मिनट का मैं वीडियो बना रही हूँ वो मैं सिर्फ MA वालों के लिए ही नहीं बना रही हूँ, आप सबके लिए बन रहा है जो भी समाजशास्त्र के स्टूडेंट है। और चूँकि मेरा मानना है कि अगर हम किस हम सोसाइटी में ही हैं तो सोसाइटी के विषय में जानना हर हर व्यक्ति का आ, क्या बोलेंगे, व्यक्तिगत रूप से किसी भी इंसान का वो जिम्मेदारी है कि वो सोसाइटी को समझे कि सोसाइटी क्या है, ठीक। और जो समाजशास्त्र पढ़ रहे हैं अगर उन्हें ये नहीं पता कि समाजशास्त्र क्या है, परिवार क्या है, सोसाइटी क्या है, तो I think उनका पढ़ना ही बेकार है। तो यही सारी चीज़ें हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं आप लोग को दो दो मिनट का वीडियो दे रही हूँ। उसमें क्या है, दो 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 मे बी मतलब दो राइटिंग्स में है। तो जो भी एमसीक्यू से रिलेट हुआ या नॉर्मल चीज़ हो गई जो हमें पता होना चाहिए वो सब दे रही हूँ। और इसके बाद से मैं आप लोग को एक वीडियो बनाऊँगी आप लोग के लिए, जिसमें मैं ये बताऊँगी कि सोसाइटी क्या है, फैमिली क्या है, मैरिज क्या है, कल्चर क्या है। तो इन सबों पे हम बात करेंगे उस उन वीडियो पे। मतलब Second semester का जो वीडियो है उसका एक टाइमिंग मुझे अभी क्लियर करना है। तो आप लोग एक टाइम मुझे I think रात का सही रहेगा, रात तक मैं एक एक वीडियो आप लोग को रोज़ मैं दूँगी। और ये भी मैं अभी इसके बाद कोई वीडियो बनाती हूँ और उसमें मैं क्लियर करती हूँ कि कौन से दिन कौन सा पेपर मैं पढ़ाने वाली हूँ, क्योंकि ये एकदम गड़बड़ नहीं करना है इस बार। इस बार Second semester हमें बहुत अच्छे से लेके चलना है कि अगर सात दिन की बात है तो सात दिन में कौन से दिन हम फर्स्ट पेपर पढ़ेंगे, कौन से दिन सेकंड पेपर, कौन से दिन थर्ड पेपर, तो ये चीज़ें हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो इसे भी मैं क्लियर करूँगी, पहले मैं खुद भी समझ लूँ, क्योंकि मेरा क्या होता है जाना आना मेरा पूरा दिन लग जाता है गोरखपुर से अप डाउन करना। सो देखते हैं हम कोशिश करेंगे कि जो हम टाइम टेबल बनाए उसे हम फॉलो कर सकें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और जैसे आप लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर में मेरा सपोर्ट किया और अभी भी बहुत लोग के पास ये पहुंच नहीं पाया वीडियो, लेकिन Second semester के वीडियो सबके पास पहुँचे। आप लोग कोशिश कीजिए और शेयर कीजिए, आप लोग जितना से जितना हो सके सारे स्टूडेंट का फ़ायदा हो सके, I think यही होना चाहिए। तो Second semester हम स्टार्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि पहला जो मतलब इसमें सेकेंड Second semester में हमें पांच कोर्सेज़ हैं। पांच कोर्सेज़ हमारे C B C S pattern में हमें बहुत पहले ही बोला था मैंने। Second semester में भी पांच कोर्स हमारे, जिसमें पहले में हमें पढ़ना है modern sociological thought. First semester में क्या था, the foundation of sociological thought. एक काम कीजिए आप लोग, आप लोग ना मुझे कमेंट में फर्स्ट सेमेस्टर में क्या क्या कोर्सेज थे हमारे, सिर्फ कोर्स नेम जो पांच कोर्स थे हमारे, उन कोर्स का नाम आप लोग कमेंट कीजिए। और प्लीज़ कोई भी आ, क्या कहते हैं नकल मत कीजिएगा आप लोग कि देख के लिखें। मैं देखना चाहती हूँ कि कितने लोग को आप लोगों ने पेपर भी दे के चलाया, आप लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर कंप्लीट कर लिया, कितने लोग को अभी तक जो हमारे कोर्स थे उसका नाम नहीं पता है। तो इस चीज़ को आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हम देखते हैं कि पेपर वन है मॉडर्न सोशियोलॉजिकल थॉट और जिस पहले वाला था sociologic the foundation of sociological thought. तो अब इसमें सेकेंड सेकेंड पेपर जो हमारा है principle and methods of data analysis. Sorry, ये कलेक्शन जो है वो पिछली बार वाला था और मुझे बड़ा अच्छे से रटा गया था वो, तो कलेक्शन मैंने यहाँ पे लिख दिया, तो इसे ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग यहाँ पे देखिए कि सेकंड पेपर है हमारा principle and methods of data analysis, तीसरा है डेवलपमेंट इन इंडिया, और चौथा हमारा पेपर है रूरल sociology, और पांचवा है वीवा बॉस।
तो ये जो बीवा वॉस है, ठीक है, बात हम वीवा वॉस की कर लेते हैं। तो वीवा वॉस जो है अब ये हमें थर्ड सेमेस्टर में भी पढ़ने हैं, ठीक, फोर्थ में भी पढ़ने हैं। तो ये हमारा बेसिक हो गया। अब तो इसमें कुछ पॉइंट्स नहीं है, कुछ topics नहीं पढ़ने हैं, हमें बीवा वॉस ही पढ़ना है। तो अभी मुझे इसके विषय में पूरा हंड्रेड परसेंट जानकारी नहीं है, तो मैं अभी सिर्फ चार, मतलब ये जो चार कोर्सेज हैं इनके syllabus, इनके topics, इन्हीं के विषय में बात करूँगी। पाँचवें कोर्स का अभी मुझे पूरा नॉलेज नहीं है। सो सो हम देख लेते हैं कि आ, क्या चीज़ें हैं। तो फर्स्ट जो हमारा है, और एक और क्वेश्चन, मतलब एक बात और है मेरी कि जैसा पिछले पिछले बार जो हमारा फर्स्ट पेपर था द फाउंडेशन सोशियोलॉजिकल थॉट, उसमें जितने भी समाजशास्त्री को हमने पढ़ा था उनकी रचनाएँ क्या है, उनके बुक्स नेम क्या है, ठीक। ये कुछ क्वेश्चन है जो मैं एकदम अलग से आप लोग को वीडियो दूंगी और उस चीज़ को आप लोग प्रिपेयर कीजिएगा अच्छे से, क्योंकि अगर पीएचडी करनी है तो I think जित कुछ समाजशास्त्री जितने मतलब जितनों को हम MA में पढ़ रहे हैं, जितने समाजशास्त्री को उतने कम से कम उतने का जो आ, उनका स्पेशल है, उसको उनका उनका स्पेशल जो भी रचनाएं हैं, बुक्स नेम है, एटलीस्ट उसको तो हमें क्लियर होना चाहिए, वो हमें पता होना चाहिए। तो हम देखते हैं कि फर्स्ट पेपर जो है उसमें हम पहला यूनिट पढ़ेंगे जो वो कार्ल मार्क्स को पढ़ेंगे। तो कार्ल मार्क्स हमारे पहले यूनिट है, सेकेंड यूनिट है हमारे मैक्स वेबर, और थर्ड यूनिट है सी एच कूले, और फोर्थ यूनिट है कार्ल मैनहाइम, और पाँचवीं यूनिट है हमारे पिट्रिम सोरोकिन। तो कार्ल मार्क्स में हमें क्या पढ़ना है, इनका डायलेक्टिकल मटेरियलिज्म और हिस्टोरिकल मटेरियल मटेरियलिज्म और कॉन्सेप्ट ऑफ सॉरी एलिनेशन, ये इनका पढ़ना है कार्ल मार्क्स का। मैक्स वेबर में हमें पढ़ना है methodology of social sciences, theory of social action, theory of authority. और सी एच कूले में पढ़ना है the looking glass self, organic sorry organic view of society, concept of primary group. और फोर्थ में कार्ल मैनहाइम में पढ़ना है sociology ऑफ नॉलेज, और यूनिट फाइव पिट्रम सोरोकिन में पढ़ना है social stratification and social mobility view of society and culture. तो ये चीज़ आप लोग वीडियो पॉज कीजिएगा और लिख लीजिएगा, क्योंकि अगर syllabus और टॉपिक पता है तो ही आगे हम पढ़ाई कर पाएंगे, नहीं तो मैं पढ़ा रही हूँ कि आप लोगों को कुछ पता ही नहीं कौन से पेपर का मैं पढ़ा रही हूँ। तो आप लोग इसे थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सेकेंड पेपर जो हमारा है उसमें हम देखते हैं कि उसमें भी पाँच यूनिट हमें पढ़ने हैं। तो इसमें है पहला editing of data, classification and tabulation of data. Second unit है diagrammatic graphic representation of data. तीसरा है मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, जिसमें मीन, मीडिया, मोड, इन इसी को डिफाइन किया गया है, वो पढ़ना है। फिर चौथा है विवरोटी एनालिसिस, इसमें हमें कार्ल पियर्सन के विषय में पढ़ना है, इन्होंने क्या क्या दिया था वो चीज़ हम देखेंगे। पांचवा है test and significance sorry significance and test of hypothesis, इसमें प्राकल्पना को पढ़ना है, प्राकल्पना को डिफाइन करना है सी सीक्वेंस में और टी टेस्ट में।
तो ये चीज़ हम देख लेंगे। आप लोग वीडियो पॉज कीजिएगा और मेरा रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट ही समझिए आप लोग इसको और इसे आप लोग लिख लीजिएगा because अगर और यही है, अगर जो मतलब डी डी यू से एफिलेटेड अगर आप लोग हैं या डी डी यू के हैं तो यही हमारा टॉपिक है, यही syllabus है, यही चीज़ तो एकदम कंफर्म है। तो आप ये लोग लिख, आपको, आप लोग इसको लिख लीजिएगा। थर्ड हम देखते हैं कि इसमें है Indian experience of development, second है कल्चर एंड डेवलपमेंट और डेवलपमेंट एंड द मार्जिनलाइज्ड, और चौथा है कॉन्सिक्वेंस ऑफ डेवलपमेंट, और पाँचवें में पढ़ना है the nature and dynamics of globalisation. वैश्वीकरण के विषय में हमें पढ़ना है यहाँ पे कि वैश्वीकरण क्या है। तो उसके बाद अब हम देखते हैं कि पहला, पहले में हमें पढ़ना है कॉलोनियल पीरियड एंड डेवलपमेंट, ठीक है, post colonial period and development और sociological appraisal of five year plans, पंचवर्षीय योजना के विषय में भी पढ़ना है। कल्चर में पढ़ना है कि culture as an aid to development, culture as an impediment और इम्पेडिमेंट टू डेवलपमेंट और development and spur of ethnicity. तो फिर अब तीसरे में हमें पढ़ना है कि ये इसमें है minorities and development, schedule caste, tribes and development, और चौथे में है development and displacement, development and environmental degradation. पांचवा है सोशियो इकोनॉमिक, मतलब ये जो ग्लोबलाइजेशन है इसमें हमें socio economic and culture impact of global globalisation in India और ग्लोबलाइजेशन एंड पब्लिक पॉलिसी इसको पढ़ना है। चौथा है हमारा रूरल sociology, जिसमें हमें कॉन्सेप्ट ऑफ हेरिस्टिक साइनिफियंस, जिसमें little community, peasant society, folk culture ये पढ़ना है फर्स्ट यूनिट में। सेकेंड यूनिट में हमें पढ़ना है traditional Indian village and its institution, family, kinship, caste and religion. Third unit है हमारा social change in rural India, जिसमें हमें संस्कृतिलाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन और impact of urbanisation in rural institution. I think जो हमारा थर्ड थर्ड पेपर है उसमें मे भी मुझे लगता है अभी अभी तो क्लियर नहीं है, लेकिन आगे चल के संस्कृतिलाइजेशन, मॉडर्नाइजेशन ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट होने वाली है। फिर हम देखते हैं कि चौथा है हमारा पैटर्न वाला, तो इसमें हमें पढ़ना है कि pattern of leadership and power structure in contemporary rural India, इसमें द न्यू पंचायती राज्य सिस्टम और and its impact of power structure ये पढ़ना है। फिर चौथा है policies and programmes of rural development and new, तो हमारा चौथा यूनिट भी हो गया। और पांचवा वीवा बॉस है, वो तो मैं आप लोग को पहले ही बोली हूँ। सो इसे हम लोग देख लेंगे, आप लोग वीडियो पॉज कीजिएगा, लिख लीजिएगा, बिकॉज अगर ये आपको topics और कोर्स नेम ये चीज़ अगर पता है तो आगे की स्टडी हमारी बहुत अच्छी जाने वाली है, जहाँ तक मुझे पता है। और ये भी एक exam हम रख लेते हैं कि अगर जड़ मजबूत होता है तो तनाएँ अपने आप मजबूत होती हैं। तो अगर जड़ हमारे syllabus और टॉपिक है, अगर वो हमें पता है कि हमें क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, तो आगे के, आगे का पढ़ाई हमारा बहुत अच्छा हो जाएगा। और जो रही बात मैंने बोला कि जो बेसिक क्वेश्चन है उसे भी देखना इम्पोर्टेंट है तो उसे भी हम लोग देखेंगे। उसका वीडियो मैं आप लोग को देती रहूँगी। और ये ऐसे आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए। मतलब जब मैं फ़र्स्ट टाइम ये वीडियो बनाई थी तो मुझे लगता था कि पता नहीं ये हेल्पफुल होगा, क्या होगा मेरे इस वीडियो का। बीच में तो रुक भी गया था और मैंने छोड़ दिया कि मैं मैं अपने रिलेशन या कहीं भी ये चीज़ नहीं बोली कि मेरे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए या कि, या ये कीजिए, वो कीजिए। कुछ लोगों से मैंने बोला था स्टार्टिंग में, लेकिन फिर मैंने छोड़ दिया। बीच में अच्छा सब्सक्राइब मतलब सब्सक्राइब मेरा अच्छा जा रहा था, फिर रुक गया था और अभी फिर से जा रहा है। तो आप लोग का सपोर्ट जो है उससे मुझे भी अब ये होता है कि अगर मैं दिन में ये होता है कि वीडियो ना बनाऊँ, फिर ये लगता है कि नहीं यार एक वीडियो तो बना ही देना <laughs> चाहिए। आई थिंक आप लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं मुझे तो मेरे ख्याल से मुझे एक वीडियो बनाना चाहिए। आप लोग वेट कर रहे होंगे मेरा वीडियो का और मैं बनाती भी हूँ, तो आप लोग मेरा हेल्प कीजिए और मैं आप लोग का हेल्प करने की पूरी कोशिश करूँगी। और इस बार का तो सारा नोट्स मैं आप लोग को दूँगी, ये क्लियर है। तो आ, फिर से मैं आप लोगों से बोलती हूँ कि वीडियो पॉज कीजिए, जितने भी हमारे topics हैं इसे आप लोग लिखिए एकदम क्लियर। और जो मैंने बोला कि फ़र्स्ट सेमेस्टर में हमारे कितने कोर्स थे, सिर्फ कोर्स का नेम हमें आप लोग कमेंट ज़रूर करके बताइए कि हम देखें एटलीस्ट आप लोग को फ़र्स्ट सेमेस्टर का कोर्स पता था कि नहीं, ठीक है। तो जिनको भी, और नकल बिल्कुल नहीं करना है। और हाँ, एक क्वेश्चन है मेरा बेस मतलब ये तो है तो सबसे, लेकिन जनरली मैं ये क्वेश्चन पूजा जी हैं आपसे और ब्यूटी जी हैं, सॉरी आप लोग का नाम ले रही हूँ मैं, लेकिन आप लोग का जो भी कमेंट आते हैं हमेशा मेरे सारे वीडियोस पे रहते हैं, आप लोग मेरे वीडियोस को देखते हैं। तो आप हैं, ब्यूटी जी आप हैं और पूजा जी हैं, तो आप लोग, गुड़िया जी हैं, गुड़िया आप भी हैं, तो आप लोग ज़रूर मेरे क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। और वो मेरा क्वेश्चन है कि राज्य क्या है, ठीक है। बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ स्टेट, तो इसका हमको आंसर चाहिए कि राज्य क्या है, मतलब एक राज्य के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए, उसके पास मतलब क्या-क्या होनी चाहिए। तो ये आप लोग बताइएगा। मेरा क्वेश्चन है राज्य क्या है, वापस से बोल देती हूँ कि एक क्वेश्चन है राज्य क्या है, इसका आंसर आ, मुझे पूरा विश्वास है कि ब्यूटी जी, पूजा जी और इन आ, आप लोग इसका आंसर मुझे ज़रूर देंगे। और मेरे वीडियो को आप लोग कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने का, अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाइए ताकि Second semester अब स्टार्ट होने जा रहे हैं और एक भी वीडियो कोई मिस ना करे, सबको सारी वीडियो मिले। So thank you so much और मुझे सपोर्ट कीजिए आप लोग ऐसे ही, और जो भी इशूज़ होंगे आप लोग मुझे बताइएगा, आई थिंक मैं उसे सॉल्व कर सकूँ। So thank you so much.